नमस्कारम सद्गुरु, मेरे पास एक सवाल है। हमारे माता-पिता के साथ हमारा रिश्ता क्या हमारे जीवन की दिशा और दशा तय करता है? अगर हाँ, तो इसे गहरा बनाने का सबसे अच्छा तरीका क्या है?
Namaskaram, Lakshmi.
तो योगिक विज्ञान में हम जीवन को जिस तरह से देखते हैं, हम मानव जीवन को एक पूरे चक्र के रूप में देखते हैं।
If one lives up to eighty-four years of age,
अगर व्यक्ति चौरासी साल की उम्र तक जीवित रहे, जीवन के इस चक्र में जिसमें चंद्रमा के 1008 से कुछ ज्यादा चक्र होते हैं, पहले चौथाई हिस्से में ऊर्जा की दृष्टि से माता-पिता का हमारे ऊपर प्रभाव होता है। कर्मों के प्रभाव की बात करें तो सिर्फ 21 साल की उम्र तक माता-पिता हमें प्रभावित कर सकते हैं। उसके बाद हमें उनसे प्रभावित नहीं होना चाहिए। मगर उन्होंने हमारे लिए जो भी किया है, पहले तो वो हमें इस दुनिया में लेकर आए और हमसे प्यार और जुड़ाव के कारण उन्होंने और भी कई चीजें की। हम आभार की भावना में जी सकते हैं। 21 साल की उम्र के बाद आपको अपने वंश के पैटर्न से प्रभावित नहीं होना चाहिए,
parentage,
क्योंकि महत्वपूर्ण चीज यह है कि ये एक नया जीवन है। इसे वही चीजें नहीं दोहरानी चाहिए जो पिछली पीढ़ी ने की थी। तो ज्यादा से ज्यादा 21 साल की उम्र तक एक कार्मिक प्रभाव होता है जो निश्चित रूप से हर किसी पर असर डालता है, मगर 21 साल की उम्र के बाद ऐसी कोई चीज नहीं रहती। ये पूरी तरह मानसिक निर्भरता या माता-पिता पर आर्थिक और सामाजिक निर्भरता होती है बहुत सारे लोगों के लिए। मगर मूल रूप से 21 की उम्र में यह बंधन टूट जाता है। मगर उसके बाद ये रिश्तों का, प्यार का, आभार का बंधन होता है। ये चीजें हमेशा बनी रह सकती हैं। तो हमें 21 की उम्र के बाद माता-पिता द्वारा पोषण की तलाश नहीं करनी चाहिए। हम बस आभार की भावना के साथ जी सकते हैं।